तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बी ए थर्ड ईयर से एक क्वेश्चन पूछा गया है तीन घंटे पहले, और फिर थर्ड ईयर से पूछा गया है, और फिर इसके बाद सेकेंड ईयर से पूछा गया है, और फिर सेकेंड ईयर से है क्वेश्चन। तो इस तरह से यहाँ से यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आप चाहें तो इनमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं दोस्तों। और ये सभी क्वेश्चन इंग्लिश लैंग्वेज और लिटरेचर से पूछे जा रहे हैं आपके बी ए सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर से। और ये क्वेश्चन डेली पूछे जाएंगे जब तक कि आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं। तो मैं इनके आंसर्स भी बताता हूँ दोस्तों। अभी दो वीडियो अपलोड हो चुकी हैं और उन दो जो वीडियो अपलोड हुई हैं उनमें मैंने जो क्वेश्चन पूछे गए थे यहाँ पर उनके आंसर्स मैंने उसमें बताए हैं। तो आज की वीडियो में मैं कुछ क्वेश्चंस के आंसर बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं, हमारे यही वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो ये क्वेश्चन जो है हमारा बी ए थर्ड ईयर से पूछा जा रहा है और मुल्क राज आनंद जी की जो नॉवल है अनटचेबल, उससे पूछा गया है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि अनटचेबल वॉज पब्लिश्ड इन, यानी अनटचेबल जो नॉवल है वो कब पब्लिश हुई थी। तो ये पब्लिश हुई थी दोस्तों 1935 में। तो here option B is correct, 1935। इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ये आपका बी ए थर्ड ईयर से पूछा जा रहा है और तोरू दत्त जी की जो पोएम है लक्ष्मण, उससे पूछा गया। तो यहाँ पर पूछा गया है कि Laxman is composed by, Laxman poem किसके द्वारा कंपोज की गई है। तो दोस्तों मैंने अभी बता ही दिया आपको कि तोरू दत्त जी द्वारा ये लिखी गई है। तो ऑप्शन जो यहाँ पर सी है, तोरू दत्त is correct. इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बी ए थर्ड ईयर से है, इंग्लिश लिटरेचर। इसमें पूछा जा रहा है कि the renaissance started in, यानी रेनेसांस कब से स्टार्ट हुआ। तो रेनेसांस स्टार्ट हुआ था 1453 से। तो जो ऑप्शन यहाँ पर सी है 1453 is correct. इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका बी ए थर्ड ईयर से पूछा जा रहा है और महेश दत्तानी जी द्वारा लिखा जो एक स्टेज प्ले है seven steps around the fire, इससे पूछा जा रहा है। तो उसमें पूछा जा रहा है दोस्तों कि who is arrested for the murder of Kamla, यानी कमला का मर्डर के अपराध के रूप में किसको गिरफ्तार कर लिया गया था या किसको अरेस्ट कर लिया गया था। तो जिनको अरेस्ट किया गया था दोस्तों उनका नाम था अनारकली। तो here option A Anarkali is correct. इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ये आपका सेकंड ईयर से, ये नहीं सॉरी, ये आपका थर्ड ईयर से है, यहाँ पर गलत लिख गया है, यहाँ पर बी ए थर्ड ईयर होगा दोस्तों ये, क्योंकि बी ए थर्ड ईयर में ये आपकी पोएम है लक्ष्मण तोरू दत्त जी की। तो यहाँ पर बी ए थर्ड ईयर है दोस्तों। तो ये थर्ड ईयर से पूछी गई पोएम है लक्ष्मण जी की, तोरू दत्त जी द्वारा लिखी जो पोएम लक्ष्मण, उससे पूछा जा रहा है। तो इसमें लिखा है कि Laxman is reluctant to go to help his brother Rama because, यानी जो लक्ष्मण जी हैं वो क्यों आ, जो अपने श्री राम जी जो उनके भाई हैं उनके हेल्प के लिए जाने से हिचक रहे थे, यानी क्यों नहीं वो उनकी हेल्प के लिए जा रहे थे। तो दोस्तों जो लक्ष्मण जी हैं वो श्री राम जी की हेल्प करने के लिए इसलिए नहीं जा रहे थे क्योंकि जो लक्ष्मण जी हैं वो उनको पता है कि श्री राम जी बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं और इतने ज़्यादा पावरफुल हैं कि कोई भी राक्षस, कोई भी दानव या कोई भी घोस्ट उनका कुछ भी मतलब उनको हानि नहीं पहुंचा सकता किसी भी तरह की। तो वो इतने ज़्यादा पावरफुल हैं कि कभी भी हेल्प के लिए नहीं पुकारेंगे किसी को और मेरी उन्हें हेल्प की ज़रूरत नहीं है। तो इसीलिए वो नहीं जा रहे थे अपने भाई श्री राम जी की हेल्प के लिए। तो यहाँ पर जो ऑप्शन ए है, he had firm faith in the prowess of Rama, he means Lakshman. तो लक्ष्मण जी को फर्म फेथ, फर्म मतलब होता है दृढ़ और फेथ मतलब होता है विश्वास, तो उनको दृढ़ विश्वास था in the prowess. In the prowess means, prowess मतलब होता है पराक्रम यानी पावर्स, उनकी पावर्स पे जो लक्ष्मण जी हैं श्री राम जी की पावर्स पे बहुत ज़्यादा उनको दृढ़ विश्वास था कि इतने ज़्यादा पावरफुल हैं कि वो कभी भी हेल्प के लिए नहीं पुकारेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए है, he had a firm faith in the prowess of Rama is correct. इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपका बी ए सेकेंड ईयर से पूछा जा रहा है और इसमें लिखा है कि what is the other name of tragic comedy, tragic comedy का दूसरा नाम क्या है। तो ट्रेजी कॉमेडी को तो बहुत सारे नाम से जानते हैं दोस्तों। आप लोग जानते हैं कि ट्रेजी कॉमेडी को ब्लैक कॉमेडी भी बोलते हैं और डार्क कॉमेडी भी ट्रेजी कॉमेडी को बोला जाता है और ट्रेजी कॉमेडी को ड्रामेटिक रोमांस के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी है ड्रामेटिक रोमांस is correct. इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो पूछा जा रहा है आपके मार्गरेट एटवुड जी की जो नॉवल है बॉडली हार्म, इससे पूछा जा रहा है। तो इसमें पूछा गया है कि who is the who is the heroine of the novel Bodily Harm. Bodily Harm जो नॉवल है इसकी जो हीरोइन है वो कौन है। तो इस नॉवल की जो हीरोइन है उनका नाम है रैनी, रैनी विलफर्ड। तो ऑप्शन जो ए है is correct. इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपका बी ए थर्ड ईयर से पूछा गया है और ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपके जो वाइफ पोएम है, वाइफ पोएम के जो पोएटस हैं हिमानी बनर्जी जी, उनसे पूछा गया है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि Himani Banerjee is a poetess of joy and dash.
यानी हिमानी बनर्जी जी जो हैं वो जॉय और इनमें से किसकी पोएटस हैं? तो इनमें से वो सौरो की पोएटस हैं, जॉय एंड सौरो की पोएटस हैं हिमानी बनर्जी जी। तो ऑप्शन B जो लिखा है सौरो यहाँ पर वो करेक्ट है। इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन दोस्तों एंग्जाइटी पोएम से है। ये क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ इसका आंसर कल की वीडियो में मैंने इसका आंसर बताया था, और नीचे आगे जितने भी क्वेश्चंस हैं इन सब का आंसर मैं कल की वीडियो में बता चुका हूं दोस्तों। तो इस तरह से ये थे कुछ क्वेश्चन आज के, और आज जो क्वेश्चन पूछे गए हैं आप देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन घंटे पहले, और ये भी बी ए थर्ड ईयर से पूछा गया है। तो आप चाहें तो इनमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इनके आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।